सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं ठंडा दूद पीने के फाइदे दोस्तों अक्सर ये देखा जाता है कि बच्चे दूद का नाम सुनकर मूँ और भौई सुकुर लेती हैं लेकिन आज हम आपको ठंडा दूद पीने के कुछ ऐसे खास फाइदे बताएंगे जिससे कि आप रोज दूद पीना सुरू कर देंगे आपको बता दें ठंडा दूद ना केवल स्वास्ते भरा होता है बलकि टेस्ट में भी काफी लाजवाब माना जाता है गरम दूद पीने से कई फाइदे तो होते हैं लेकिन पहें ठंडा दूद पीने से भी कोई कम फाइदे नहीं होते हैं ठंडा दूद पीने से एसेड, मोटापा, बार-बार भूंख लगना, आधी चैसी छोटी-मोटी बिमारियां दूर हो सकती हैं यही नहीं अगर आप जिम से आकर बुरी तरह से ठक जाते हैं और तुरन एनरजी के लिए ठंडा दूद किसी औसदी से कम नहीं होता इसे खोई हुई एनरजी भी वापस आएगी और मसल्स को रिफेर होने में प्रोटीन भी मिलता है अगर आप बिल्कुल ठंडा दूद पीएं तो सरीर को पहले उसे नॉर्मल तापमान पर लाने के लिए कैलोरी बंड करनी पड़ेगी और फिर उसे पचाना पड़ेगा इससे आपका मुटापा कंट्रोल में रहेगा आपको बता दें हलका गुनगुना दूद पीने से नीन आती है क्योंकि दूद में अमीनो ऐसे ट्रिप्टो फन पाया जाता है लेकिन ठंडे दूद में प्रोटीन होने की वज़े से ऐसा नहीं होता इसलिए इसको दिन में कभी भी पी सकते हैं अगर आपको खाना खाने के बाद बार बार भूंक लगती है तो आप ठंडा दूद पी सकते हैं आप चाहें तो ठंडे दूद में ओट्स मिला कर भी खा सकते हैं ठंडे दूद पीने से डी हाइड्रेशन होने से रोकता है दूद पीने का सबसे अच्छा समय है कि सुबा पिया जाए ठंडा दूद खाना पचाने के लिए लापकारी है या फैट, घी, तेल को आराम से पचा सकता है अगर इसमें अद्रक, मिर्च मिला कर पिया जाए तो ज़्यादा असरदार होता है निउस टाइम के लिए स्मिर्थी रावाद की रेपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं